उत्तर प्रदेश पुलिस की स्पेशल टास्क फोर्स यानी कि एसटीएफ ने पश्चिमी यूपी के गैंगस्टर anil dujana उर्फ अनिल नागर को meerut में हुई एक मुठभेड़ में मार गिराने का दावा किया है। UPSTF के एडीजी अमिताभ यश ने कहा, वांछित अपराधी anil dujana को हमारी टीम ने गुरुवार दोपहर meerut के गांव में घेर लिया था। दुजाना ने भागने के इरादे से हमारी टीम पर गोलियां चलाई और जवाबी फायरिंग में वह मारा गया। उत्तर प्रदेश पुलिस के ADG law and order Prashant Kumar ने मीडिया को बताया कि एसटीएफ और बदमाशों के बीच मुठभेड़ हुई। इस मुठभेड़ में गैंगस्टर anil dujana पहले घायल हुआ, बाद में उसकी मृत्यु हो गई। वह चार पहिया वाहन गाड़ी में एक तरह से यात्रा कर रहा था। उसके पास से दो पिस्तौल और भारी मात्रा में कारतूस बरामद हुए हैं। पश्चिमी यूपी के बड़े गैंगस्टरों में से एक माना जाने वाला anil dujana हफ्ते भर पहले ही जेल से बाहर आया था। यूपी के गौतम बुद्ध नगर जिले के तहत आने वाले दुजाना गांव का रहने वाला anil dujana पर हत्या, लूट, जबरन वसूली, जमीन पर कब्जा जैसे संगीन आरोपों में कुल पैंसठ मुकदमे दर्ज थे। दुजाना पर राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, आर्म्स और गैंगस्टर एक्ट के तहत भी केस दर्ज किए गए थे। माना जाता है कि anil dujana का खौफ दिल्ली एनसीआर में भी फैला हुआ था। यूपी पुलिस ने दुजाना के सिर पर इनाम भी रखा हुआ था। anil dujana की कुख्यात माफिया सुंदर भाटी और उसके गैंग से रंजिश रही। इस रंजिश में यूं तो अब तक कई हत्याएं हो चुकी है, लेकिन जब anil dujana ने अपराध की दुनिया में कदम रखा तो उस समय ये दोनों एक साथ काम किया करते थे। पश्चिमी यूपी में गैंगवार की शुरुआत महेंद्र फौजी और सतबीर गुजर की दुश्मनी से हुई थी। दोनों ने 1990 के दशक में encounter में मारे गए थे। इसके बाद सतवीर गुजर के ही दो सहयोगी नरेश भाटी और सुंदर भाटी की गैंगवार में खूब चर्चा रहने लगी। साल 2000 से पहले anil dujana सुंदर भाटी के लिए अवैध सरिये का कारोबार करता था। इस कारोबार में जो भी कमाई होती उसका कुछ हिस्सा वो सुंदर भाटी को देता था। उस समय anil dujana उतना चर्चित नहीं था।
दुजाना ने अपने वर्चस्व बढ़ाने के लिए सुंदर भाटी के नाम का सहारा लेना शुरू कर दिया और फिर धीरे-धीरे उसका भी नाम होने लगा। हालांकि ये सब बहुत लंबे समय तक नहीं चल सका। अवैध सरिये के कारोबार को लेकर ही दुजाना और सुंदर भाटी के बीच एक तरह से अनबन शुरू हो गई। फिर दोनों एक तरह से अलग हो गए। इसी बीच anil dujana का झुकाव रणदीप भाटी की गैंग की तरफ धीरे-धीरे होने लगा। इसके बाद दुजाना ने शौकिया तौर पर नरेश भाटी गैंग के साथ मिलकर लूटपाट, अमीरों और कारोबारी वर्ग के लोगों से रंगदारी वसूलने का काम शुरू कर दिया। UPSTF की ओर से जारी एक बयान में यह भी बताया गया कि anil dujana ने अपराध में सक्रिय होते ही अपने साथियों के साथ भाड़े पर हत्याएं करना शुरू कर दी। एक तरह से कहा जाए तो सुपारी लेना शुरू कर दी। दरअसल बात 2004 की है, जब सुंदर भाटी गैंग और नरेश भाटी की हत्या कर दी थी। UPSTF के अनुसार अगले ही साल यानी कि साल 2005 में नरेश भाटी की हत्या का बदला लेने के लिए उनके भाई छोटे रणपाल भाटी ने सुंदर भाटी के भतीजे लाला भोजी की भी उस समय हत्या कर दी। एक साल और भी था, साल था 2006। रणपाल भाटी का भी यूपी पुलिस से मुठभेड़ में मारने का एक तरह से दावा किया गया। इसके बाद नरेश भाटी गैंग की कमान उनके छोटे भाई रणदीप भाटी और भांजे अमित कसाना ने एक तरह से संभाल ली। दोनों ने नए सिरे से गैंग बनाया और फिर काम शुरू कर दिया। इस दौरान anil dujana ने भी गैंग में शामिल हो गया। तभी से anil dujana और सुंदर भाटी गैंग के बीच गैंग वॉर चली आ रही है। साल 2011 सुंदर भाटी को मारने के लिए उनके भांजे की शादी में ही रणदीप भाटी और अमित कसाना ने anil dujana के साथ मिलकर AK-47 से ताबड़तोड़ गोलियां बरसाई। हालांकि उस समय सुंदर भाटी बच निकला, लेकिन इस हमले में 3 लोगों की मौत हो गई। सुंदर भाटी को मारने के लिए बरसाई गई गोलियों से जो मौतें हुई थी, उसी मामले में साल 2012 में anil dujana को यूपी पुलिस ने पकड़ा और बाद में जेल भेज दिया गया। अदावत का यह सिलसिला लगातार जारी रहा। साल 2014 में सुंदर भाटी ने अपने ऊपर हुए हमले का बदला लेने के लिए anil dujana के भाई की हत्या कर दी। दुजाना ने जेल में रहते हुए ही कई दूसरे गैंग के साथ मिलकर अपना काम उस समय से जारी रखा। कहा जाता है कि दुजाना अपने गैंग में लगातार नए सदस्यों को भी जोड़ता रहता था।
धीरे धीरे anil dujana के गैंग का पूरे पश्चिमी उत्तर प्रदेश में प्रभाव बढ़ने लगा। जेल में रहते हुए ही anil dujana ने साल 2015 में जिला पंचायत सदस्य का चुनाव लड़ा और जीता। हालांकि बाद में गौतम नगर के चुनाव को निरस्त कर दिया गया था। anil dujana की शादी का किस्सा भी कम दिलचस्प नहीं है। जब आप ये सुनेंगे तो आपके भी एक तरह से रोंगटे खड़े हो जाएंगे। इस शादी को कुछ लोग मजबूरी का नाम भी देते हैं। दरअसल बागपत के रहने वाले लीलू का राजकुमार से 40 बीघा जमीन को लेकर विवाद चल रहा था। कहा जाता है कि राजकुमार ने लीलू से मुकाबला करने के लिए अपनी दो बेटियों की शादी जाने माने अपराधियों हरेंद्र खड़खड़ा और उसके भाई से करा दी थी। इनके सामने लीलू कमजोर पड़ रहा था। इसी वजह से लीलू ने भी अपनी बेटी पूजा की शादी हरेंद्र से भी बड़े अपराधी से करवाने की ठान ली। उसकी नज़र में सुनील राठी पर हमला करने वाला gangster anil dujana पर टिकी और उसने अपनी बेटी पूजा की शादी उस वक्त दुजाना से करवा दी। हालांकि उस समय anil dujana जेल में था। सवाल यह था कि अब शादी कैसे हो पाएगी। इसके बाद एक मामले में पेशी के लिए 16 फरवरी 2019 को anil dujana को ग्रेटर नोएडा की सूरजपुर कोर्ट लाया गया। anil dujana ने कोर्ट में ही पूजा से उस समय सगाई कर ली। फिर फरवरी 2021 में anil dujana जमानत पर बाहर आया और पूजा से शादी कर ली। anil dujana की पत्नी उससे मिलने जेल भी जाया करती थी और जानकारी है कि दोनों की एक बेटी भी है। बादलपुर के दुजाना गांव को आज भले ही anil dujana की वजह से जाना जाता रहा है, लेकिन कई दशक पहले भी लोगों के कानों में इस गांव का नाम गूंजा करता था। यूपी के गौतम बुद्ध नगर यानी कि आज का नोएडा, जिसमें थे बादलपुर थाना क्षेत्र, और इसी इलाके में आता है दुजाना गांव। यहाँ 1970 और 80 के दशक में सुंदर नागर उर्फ सुंदर डाकू बहुत चर्चित हुआ करता था। सुंदर डाकू ने तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या की धमकी दी थी। हालांकि कई बार गिरफ्तार होने के बाद पुलिस के साथ मुठभेड़ में सुंदर डाकू भी मार दिया गया था। पहली बार अनिल नागर जब जेल गया तो उसे अपने नाम के आगे से नागर हटाकर अपने गांव का नाम दुजाना जोड़ना शुरू कर दिया। कहते हैं कि दुजाना पश्चिमी यूपी में जमीन पर कब्जा करने, कब्जा छुड़वाने, लूट और रंगदारी वसूलने में माहिर हो चुका था। anil dujana के ऊपर नोएडा पुलिस ने पचास हजार और बुलंदशहर पुलिस ने पच्चीस हजार रुपए का इनाम घोषित किया हुआ था। मीडिया रिपोर्ट के अनुसार बीते सप्ताह जेल से बाहर आते ही anil dujana ने अपने खिलाफ गवाही देने वालों को धमकाना शुरू कर दिया था।
एसटीएफ ने दुजाना की खोजबीन उस समय से ही शुरू कर दी और गुरुवार को मुठभेड़ में उसे मार गिराने का दावा किया गया है। anil dujana और ऐसे कई सैकड़ों अपराधी उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश एसटीएफ के हत्थे चढ़ चुके हैं। इनकी संख्या लगभग एक सौ चौरासी से भी अधिक है, जो कि ऑन रिकॉर्ड है। अब ऑफ रिकॉर्ड कितनी है ये तो पुलिस के अधिकारी ही बता पाएंगे, परंतु जिस तरीके से उत्तर प्रदेश में चाहे माफिया, अपराधी, बाहुबली, ऐसे कई अपराधी माफिया हों, उन सब के खात्मे का काम लगातार जारी है। जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। इस हेतु आपका कोई सुझाव हो तो आमंत्रित है हमारे कमेंट बॉक्स में। शुक्रिया। मेरा नाम है नीरज और यह खबर लिखी थी हमारे साथी साक्षी ने। शुक्रिया।